देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, सब बड़ा बडेरा आओ जी, सब लोग लुगाया आओ जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, रे सब बड़ा बडेरा आवो जी, सब लोग लुगाया आवो जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
Choupal देख वाला सगला ग्रामीण भाई बहना ने राम राम सा, खमा गणी सा। भाई बहना जहाँ Choupal रे माय आप रोजीना नवा नवा विषय ले रहता करा और सावटी जानकारी हासिल करा, उन्हीं प्रकार आज भी अपनी Choupal रे माय आपा एक न्यारो निर्वाणो और एक नवादु विषय ले रहता करसिया और खासा महत्व जानकारी हासिल करसिया। भाई बहना जीवन को मूल मंत्र है, जीवन यदि निरोगो है तो जीवन नित्य नई प्रगति करसी, नित्य नया मुकाम हासिल करसी। और स्वास्थ्य रहबा के लिए, मांदगी से दूर रहबा के लिए, निरोगो रहबा के लिए आपा देखा तो कई रोग यान का वे कि जका दिखता रोग वे, कई रोग यान का वे जका जांच में आ जाए, लेकिन कई रोग यान का है जका मन का रोग है। मन का रोग हाबू ही पकड़ में नहीं आवे, आसानी से पकड़ में नहीं आवे, बाका कोई लक्षण भी नहीं दिखे, बाको कोई घाव भी नहीं दिखे। तो मन का रोग कौन सा है और वहां से कहीं कहीं समस्या है, वहां को की प्रकार से उपचार हुए। आप सगला देखा कि Covid Kaal के बाद में बहुत सा लोगों के माने इनका मनोविकार आया, जखा की चर्चा आप करसिया। आज आप चर्चा करसिया Covid Kaal aur Manoroga जी की जानकारी लेकर अपने बीच पधारिया है साहिल त्रिवेदी जी, जका मनोवैज्ञानिक है। साहिल जी, आप Choupal स्टूडियो में पधारे, आपको घणो घणो स्वागत है सर। आप जद मनोरोगों की बात करसिया, मन के मायने का विकार आया वहां की बात करा, तो आप देखा कि बड़ा बड़ा लोग है, जिसका पेशाना लोग है, जिसका बहुत व्यस्त जिंदगी जीवे, रात दिन वे मशीनी सी जिंदगी जीवे, बा लोगों के मायने मनोरोग आया करे। कहीं किसाना के भी मनोरोग की वजह से कहेंगे?
जी, किसानों में भी मनोरोग होता है और ये पहले से चला आ रहा है। अगर आप देखें कि जैसे भूत प्रेत, झाड़ा फूक आपने सुना हो, और अगर आपने सुना हो कि किसी के अंदर किसी के देवी देवता आ जाते हैं और फिर वो पूरे परिवार को हैंडल करते हैं, ऐसे करो वैसे करो, तो ये सब अ, मैंने मतलब बचपन से सुनती आ रही हूँ। गाँव में जब हम ट्रैवल करते थे या हमारी नानी वगैरह दादी वगैरह गांव में रहते थे तो सुनते थे कि पड़ोस में किसी गांव में किसी भाभी जी के यहाँ भूतनी आ गई या उनकी दादी सास आ गई, तो ये सब चीज़ें होती थी। तो हम सोचते थे, उस टाइम मुझे इन सब चीज़ों की बिल्कुल समझ नहीं थी, लेकिन जब मैंने मनोविज्ञान को पढ़ा तो ये सब चीज़ें डबल पर्सनालिटी डिसऑर्डर या फिर लोगों अटेंशन पाने के लिए, जिन लोगों को अटेंशन नहीं मिलती है समाज में, वो अटेंशन मतलब लोगों का ध्यान आकर्षित करने के लिए इस तरह के मनोरोगों का प्रेजेंटेशन देते हैं कि हमारे यहाँ भूत पर ये मनोरोग है, क्योंकि ये किसी का ध्यान आकर्षित करना खुद की तरफ, ये भी एक मनोरोग है। हम क्यों ना अपनी पर्सनैलिटी ऐसी बनाएं, खुद को इस लायक बनाएं कि लोग हमारी तरफ अपने आप आकर्षित होए, वजह गलत रास्ते चुनने के। जैसे कि किसी की आप घर में बात नहीं मानते तो वो जिद करना शुरू कर देते हैं, पूरे क- परिवार को, पूरे घर को सिर पे उठा लेते हैं कि ऐसे करो वैसे करो, नहीं करो तो मैं मर जाऊंगा। ये सब मनोरोग होते हैं।
जी, एक एक गांव का एक आम साधारण आदमी की आप बात बताई। आप गांव की अगर व्यक्तिगत कोई किसान की बात करा तो किसान में भी मनोरोग हो सके है कि वह तो क्यों है?
मनोरोग होता है किसान में भी, क्योंकि वो चिंता, जैसे कि फसल खराब हो जाना बारिश की वजह से, तो वो चिंता, उनके पास पैसे नहीं होना, तीन चार चार महीने किसी ने फसल उगाई है किसान ने, जैसे अभी Covid Kaal में आपने देखा, मैं खुद मंडियों में गई थी, मैंने देखा था वहाँ फल ट्रकों के ट्रक फल और सड़े हुए पड़े थे, लोगों ने फल सब्जियां खरीदना बंद कर दिया था क्योंकि उन्हें डर लग रहा था कि कोरोना में सब्जियां और फलों से उन्हें घर उनके घर में कोरोना ना आ जाए।
जी।
तो उस वक्त उनकी जब जब किसानों की सब्जियां नहीं बिक रही, जिस जो उनकी जीविका उपार्जन का साधन है वो पूरा नहीं हो रहा, तो टेंशन होगी, स्ट्रेस होगी और तनाव, चिंता, डिप्रेशन और फिर सारे रोग। सभी समस्याओं की जड़ है तनाव। और फिर तनाव किससे बड़ी, मतलब एक छोटी छोटी एक माइनर सी लाइन होती है इन चीज़ों के बीच में, और वो लाइन क्रॉस होते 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 एक बड़े रोगों का साधन बन जाता है, जो कि बाद में बीपी। और अगर आप, मैं आपको एक डिटेल में बताऊं तो सभी रोगों की जड़ हम मनोवैज्ञानिक मानते हैं तनाव को। और फिर वो तनाव जैसे बीपी हुआ, स्ट्रेस हुआ, गैस्ट्रिक इश्यूज हुए, हेडेक हुए। अगर आप देखना किसी अपनी मम्मी को या अपने भाई बहनों को या किसी सिस्टर को या पापा को, कभी आपने दादा दादी को सुना होगा तो बोलते हैं आज तो ये टेंशन हो गई, मेरा तो सुबह से सिर दुख रहा है, सुना होगा आपने, सुना तो इस वजह से गैस्ट्रिक इश्यूज भी सुने होंगे आपने कि हमारा गैस बन रही है आज तो मैंने, क्योंकि टेंशन हुई, चिंता हुई, चिंता की वजह से हाँ मन में अंदर इंटरनल, क्योंकि सब पूरी बॉडी, तन मन आपका एक दूसरे से कनेक्टेड है।
हम्म। बादी होगी। जी।
जो तो आपका तन से मन कनेक्टेड है और मन से तन कनेक्टेड है। तो अगर पैर में चोट लगेगी तो दिमाग में टेंशन होगी, अगर दिमाग में टेंशन होगी तो और बीपी और हाइपरटेंशन, ये सब प्रॉब्लम्स होंगी। अब गांव में ज़्यादातर जो रोग पाए जाते हैं वो सिजोफ्रेनिया हो गया, डबल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर हो गया, कॉग्निटिव डिसऑर्डर हो गया। पर जो हमारी जनता है उन चीज़ों को समझ नहीं पाती है। लेकिन आजकल यूनिसेफ, डब्ल्यू एच ओ गांव-गांव, थानी थानी तक इस चीज़ को, इस चीज़ को जो बताने के लिए अभियान चला रहे हैं कि मनोरोग भी एक समस्या है और हमें इनकी समस्याओं का समाधान पाने की ज़रूरत है, ना कि इस तरह का कुछ होता है।
जी।
कभी आपने अपनी मम्मी को सुना होगा कि ताला लगा के आ गई, पड़ोस में आप लोग कहीं गए हैं, मंदिर में गए हैं, तो वापस अरे शायद मैंने ताला नहीं लगाया, या फिर गैस पे दूध रख के भूल गई और फिर दूध उफन गया, जल गया। तो ये सब क्या होता है कि जब हम स्ट्रेस टेंशन लेते हैं तो ये भूलने की बीमारी।
कहने का मतलब आप कह रहे हो कि तन और मन दोनों स्वस्थ होना चाहिए। अगर मन के मायने विकार है तो तन भी बीमार हो जाए, तन में विकार है तो मन भी बीमार।
हाँ, मन भी।
तो आपने जगह मन का विकार है <clears throat> बने किया करे बहम, तो वो बहम भी कहीं मनोरोग है कि?
हम्म। हम्म। हाँ, वहम भी मनोरोग है।
जी किया है आप बताओ।
मतलब जैसे मनोरोग ऐसे है वहम कि जब किसी के दिमाग में आ, मतलब एक शक सा बैठ जाता है कि ये काम ऐसे होगा, ऐसे होगा, ऐसे होगा। कभी अपने दा, अपनी दादी को सुना होगा कि वो मतलब है ना कहती है कि मेरा पहले से मतलब क्या होता है जब हम लोग सुपर कनेक्टेड रहते हैं ना गॉड से, और बहुत अगर हम लोग एक बहुत रूटीन लाइफ जीते हैं, जिसे अगर मैं कहूँगी एक दैनिक जो जीवन है और दिनचर्या बहुत अच्छे से जीते हैं, तब तो उस इंसान का तन और मन बहुत कंट्रोल में रहता है। लेकिन जो एक दैनिक हमारी जो भागदौड़ वाली जो ज़िंदगी है, वो चाहे हमारी हो, चाहे किसी एमएनसी में काम करने वाली हो, या किसी ऑफिसर की हो, या किसी किसान की हो, क्योंकि जब किसान को फसल उगानी होती है, उसको पानी देना होता है, तो सुबह चार बजे उठ के जाना होता है, तो उसको टेंशन से, मैंने कहा ना, तनाव से सारी मनोवैज्ञानिक बीमारियां या दिमाग की बीमारियां या शारीरिक बीमारियां होती है। जड़ है तनाव सबसे, सभी बीमारियों की, मानसिक हो या शारीरिक बीमारियां उनका।
तो आप बताओ कि किसान है जो तनाव से दूर की प्रकार रह सके?
किसान हो या कोई भी व्यक्ति हो, इसका मैं एक ही तरीका बताऊंगी। सबसे बेस्ट तरीका, एक तो अपनी दिनचर्या को बहुत साधारण बनाएं, दैनिक दिनचर्या जिए। ओम का उपचार उप, जो करते हैं वो यूनिवर्स को एक सिग्नल देता है, मतलब एक, हाँ हाँ, ओम का उच्चारण।
ओम का उच्चारण है जो।
और दूसरा योगा, मेडिटेशन। एक जी, अगर आप एक नियमित और एक सिस्टमेटिक लाइफ जीते हैं ना, तो आपको कभी भी मनोरोग या मानसिक या शारीरिक कोई बीमारी नहीं हो सकती। आज एक बच्चा पैदा हुआ है ना, अगर उसको उसके पेरेंट्स शुरू से बोलने लगे कि आपको सुबह उठना है साढ़े पाँच छः बजे, उसके बाद आप अपना जो भी दैनिक जो क्रियाएं हैं उसको कंप्लीट करें, उसको पूरा करने के बाद आप थोड़ा सा वॉक, योगा, मेडिटेशन करें, उसके बाद अपने एक सिस्टमेटिक लाइफ जो जीता है ना, उसको मैं गारंटी लेती हूँ कि कोई बीमारी हो ही नहीं सकती, जो अगर प्रॉपर अपनी लाइफ उसी टाइम टू टाइम। अब बात आप लोग बोलेंगे कि कुछ लोगों की नाइट ड्यूटी होती है, किसानों को टाइम बाय टाइम जगना पड़ता है, तो उसके लिए मैं आपको बोलूँगी कि अगर टाइम बाय टाइम जगना पड़ता है तो आप उसकी अपनी जो नींद, एक नींद कंप्लीट होना बहुत ज़रूरी है। आपकी छः से आठ घंटे की नींद हर व्यक्ति की कंप्लीट होना ज़रूरी है। आपने देखा एक नया बच्चा जो पैदा होता है वो लगभग तेईस घंटे चौबीस घंटे सोता है, वो अपना से भूख लगती है तब उठता है, फिर उसका टाइम घड़ी कम होती जाती है, बीस घंटे, अठारह, पंद्रह, सोलह, ऐसे करके ना। तो अगर वो बच्चा भी अगर किसी भी दर्द से या दवाई से या किसी भी प्रॉब्लम से सो नहीं पाएगा ना, तो वो भी और ज़्यादा बीमार या उसको मतलब बहुत रोएगा, चिड़। एक जो छोटा बच्चा है जिसकी दस बारह घंटे की नींद होती है ना, अगर किसी रीज़न से आपने उसको जगाया या किसी दर्द से वो जगा ना, अगले दिन वो चिड़चिड़ा रहेगा। आप देख के देखिए, जो चार पाँच साल के बच्चे होते हैं जिनकी बारह घंटे की नींद होती है, ऐसे ही अगर आप छः से आठ घंटे की नींद पूरी नहीं कर पाएंगे ना, तो आप अगले दिन खुद चिड़चिड़े रहेंगे।
हम्म, हम्म।
आप ऑफिस में जाके कहेंगे यार कल तो मैं लेट सोया था, या मैं कल जल्दी उठा था, या मेरी मैं तो दो घंटे ही सोया। तो आपके कोई भी काम आपके सामने आएगा तो चिड़चिड़े रहेंगे। तो
मन सोबा की फुर्सत कौन मिली तो क्यों परेशान कर रही है रही हो जाए।
हाँ हाँ, तो क्या है, एक दैनिक जो जीवन है वो बहुत सिस्टमेटिक और आजकल क्या बहुत भागदौड़ वाला जीवन हो गया। हम पता नहीं किस चीज़ के पीछे भाग रहे हैं, हर इंसान भाग रहा है, लेकिन उसको ये नहीं पता वो किस चीज़ के भाग रहा है, और जो अपना उद्देश्य है उसको भूले जा रहे हैं। तो अपने उद्देश्य पे फोकस करें और किसानों से कहूँगी अपने परिवार और फसल पे फोकस करें। सबसे पहली बात तो हमारे जो देश का नारा ही है जय जवान जय किसान, तो सैल्यूट करती हूँ किसानों का।
जी।
हम जो जीते हैं वो किसानों के भरोसे जीते हैं।
जी जी।
हमारा सुबह जागने से लेके रात को सोने तक किसानों के लिए और गाँव पे डिपेंड है, दूध चाय से लेके अपनी चीनी तक।
यानी आपनी की दिनचर्या है भी कमाने के स्थायित्व होना चाहिए।
हाँ।
आप कत्ती बजे उठ रही हाँ कत्ती बजे सो रही हाँ तो टाइम पर सोनू टाइम पर उठनू पूजा पाठ करनू खेत में कत्ती बजे जानू वो एक एक बिल्कुल स्थायित्व होना चाहिए।
हाँ। हाँ।
भी कमाने अगर थोड़ी बहुत भी गड़बड़ी हुए तो फिर आदमी तनाव को शिकार हो जाए और तनाव को शिकार हो जाए आई मनोरोग है।
हाँ।
अच्छा एक आप अभी बता रहे हैं जिस का एक मनोरोग बतायो कि डबल पर्सनालिटी डिसऑर्डर वो कहीं है एक बार?
हम्म। इस डबल पर्सनालिटी डिसऑर्डर ये होता है। कुछ तो ये जो आपके गांव में मैंने जैसे एग्जांपल दिया था, मैंने पड़ोस में सुना कि मतलब जैसे कि वो दूसरे की पर्सनालिटी जीना शुरू करता है। एक तो खुद मैं मेरी पर्सनालिटी जी रही हूँ, एक जब अचानक से मैंने बोला मैं मैं फलाना देवी हूँ और मेरे अंदर भूत आ गया, अब तू ये कर वो कर, that is a double personality disorder.
हम्म।
वो डबल पर्सनालिटी डिसऑर्डर वो दूसरे की पर्सनालिटी अपने अंदर डाल के और वो जीना शुरू कर जाता है। और फिर हमारे गांव जो लोग नहीं समझते हैं, तो हमारे जो लोग नहीं समझते वो क्या करते हैं, उनको बोलते हैं कि नहीं नहीं आ, इसको पूजा करो, ये तो फलानी जी चली गई थी ऊपर भगवान जी के पास और ये तो देखो इसके अंदर भूत के रूप में आई है।
हम्म।
पर ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ये मनोरोग है और सिर्फ मनोरोग है और लोगों का ध्यान आकर्षित करने के लिए किया जाता है।
मतलब कोई के मैं भूत नहीं आ रही है वो ही रोग डबल पर्सनालिटी डिसऑर्डर है।
हाँ।
तो आप बता दिया कि इन्हें शाना भोपा कर नहीं ले जाना चाहिए भी और ज़्यादा वह समस्या बढ़ सके क्योंकि वो तो खुद आपको एक धंधो बढ़ा रही क्योंकि धंधो ही पानी चल रही है। तो आप बताए फिर कोई इलाज कहीं है?
हाँ। इसका इलाज ये है कि एक तो वो अटेंशन सीक करने के लिए करते हैं, तो उनको एक आप मनोवैज्ञानिक के पास ले जाइए। मनोचिकित्सक या मनोवैज्ञानिक इस चीज़ का इलाज कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप शाने भोपे के पास जो भी आप बोल रहे हैं उनके पास लेके जाएंगे तो आजीवन आप उनको लेते जाएंगे। और मैंने तो ऐसे देखा है, मतलब बचपन में कहीं भी आसपास आपने भी सुना होगा, देखा होगा, आप हम लोग क्योंकि समाज में रहते हैं तो ये समाज का हिस्सा है ये चीज़।
बिल्कुल। जी जी।
तो एक मतलब जो लेडी 21 साल की उम्र से और आज तक बच्चे मतलब वो बीस साल तो मुझे देखते हुए हो गए, उसके अंदर भूतनी आ रही है। इसलिए मनोवैज्ञानिक और मनोचिकित्सक के पास जाना बहुत ज़रूरी है इसके इलाज के लिए, और उनको ट्रीट करना ज़रूरी है। और सबसे पहला ये है कि हम अपने समाज के, अपने पड़ोसियों को या अपने जो रिश्तेदार हैं, परिवार को साथ लेके चलें। जो इंसान अपने आप को पिछड़ा और कमज़ोर समझता है ना, वो इस तरह के काम करता है, उसके अंदर ये डबल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर क्रिएट होता है।
अपन देखा जी कई बार जो Covid Kaal आयो, Covid Kaal के बाद में कई लोगों का धंधा भी मंदा होगा, कई लोगों बेरोजगार भी होगा, तो बी वजह से लोगों में कहीं कहीं मनोरोग पैदा हुआ।
हम्म। देखिए, ये बहुत बड़ी समस्या है और ये वो समस्या है जो कुदरत के हाथ में थी, ईश्वर के हाथ में थी और एक यूनिवर्स पावर के हाथ में थी। तो हम इसका सॉल्यूशन तो हमारे पास कुछ नहीं था, लेकिन आपने देखा है कि जैसे हम लोग को कोई काम करना है, मुझे कल सुबह करना है और रात आ गई, अब मैं क्या करूं, तो सुबह का इंतज़ार करना पड़ेगा। अब मैं चिंता करूंगी भैया सुबह कब होगी, सुबह कब होगी, क्या सुबह जल्दी हो जाएगी?
ना तो आनी है जी ऐसी।
हाँ, आज अमावस की रात है और मुझे कोई पूर्णिमा की रात को मेरे भाई की शादी है, कुछ भी है, तो आएगी, चिंता करने से होगी। तो वैसे ही जो कोविड हो, मतलब मैंने भी अपने जीवन में पहली बार सुना और मैं अपनी दादी या अपनी मम्मी से भी बात करती हूँ तो उन्होंने अपने मतलब सौ साल से भी बुजुर्ग लोगों से मैंने बात की है जो मेरे चारों तरफ समाज में रहते हैं, उन्होंने इस तरह की स्थिति कभी भी नहीं सुनी ना देखी। तो मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि समस्याएं जीवन का हिस्सा है। एक दैनिक जो आपका जीवन है उसको साधारण रूप से जीते रहें, कभी कम कभी ज़्यादा समस्याएं आती रहेंगी। तो मतलब जैसे ना दिन के बाद रात, अमावस के बाद पूनम, दुख के बाद सुख और सुख के बाद दुख भी आएगा। तो उनको अपने जीवन का हिस्सा मान के अपना जीवन जीते रहें। बहुत सारे लोगों ने, मैंने अखबारों में पढ़ा कि सुसाइड किया, बहुत किसानों ने भी किया क्योंकि उनकी फसल का भी बहुत नुकसान हुआ। तो इस तरह के कदम, मेरी आपसे सबसे विनती है कि इस तरह के कदम बिल्कुल ना उठाएं, ये जीवन का हिस्सा है। और बिना समस्या रहित जीवन, अगर मैं कहूँ कि दुनिया का सबसे रईस आदमी होगा उसका भी नहीं होगा और सबसे गरीब आदमी का भी नहीं होगा।
जी।
तो इसलिए ये जो समस्या है ये हमारे जीवन का हिस्सा है। अब ये ईश्वर की है कि हम लोगों से कोई गलतियां हुई होगी, मानव से कोई गलतियां हुई होगी, तो उन्होंने हमें प्रकृति का ये रूप दिखाया है, हाँ, तो अब ठीक है, कभी बिजनेस में लॉस या बहुत सारे नुकसान, हम सब ने आपने अपने अपनों को खोया,
दंड मिला है उसका। हाँ। और बड़ी बात एक मैंने ये भी ले सका बस संतोष कि वो आपने अकेला के साथ तो यो नहीं, वो आपके साथ भी यो है, सगला के साथ यो है।
सबके साथ। हाँ। हाँ।
तो आ तो पूरी एक वैश्विक समस्या है, आपने अकेला पर कोई पहाड़ टूट पड़ेगो नहीं, तो थोड़ी थोड़ी आज की समस्या आप सगला ही झेल रहे भी बात ना आप कर देखा।
हाँ। हाँ। हाँ।
एक आप देखा Covid Kaal के मायने काफी दिनों से टाबर बच्चा है गाँव का स्कूल कौन जा पाया, स्कूल नहीं जा पाया तो उसकी स्कूल है ऑनलाइन पढ़ाई चालू करी, मोबाइल पर वह पढ़ रही है।
हम्म हम्म हम्म,
तो ये मोबाइल देखता देखता कई बार देखा टाबरा में एडिक्शन की जो भी समस्या आएगी।
हाँ।
अब और मोबाइल चाहिए, मोबाइल आपा नहीं दे रही है, आप आएगा हमारे घर रिश्तेदार पावना हो आप, तो भाई ये देखे आकड़ो फोन ले लिया, फोन ले फिर गेम शेम खेल,
हाँ। या फिर आप कोई और काम कर रहे हैं।
तो आप ही कहीं मनोरोग है क्या?
देखिए, एडिक्शन भी एक बहुत बड़ा मनोरोग है। जैसे किसी को बीड़ी का, सिगरेट का, तंबाकू का, दारू का, और ऐसे ही मोबाइल का, टीवी का, और अभी बीच में आपने अखबार अगर आप पढ़ते हैं आज तक शायद बहुत सारे बच्चों की आईज भी खराब हो गई हैं, आँख विकृत हो गई हैं, हाँ, मोबाइल देख के।
बिल्कुल होनी है, स्वाभाविक है, वो फोकस बढ़ा देना भाई।
और मतलब अगर आप भी पाँच छः घंटे लगातार मोबाइल देखेंगे तो आपके दिमागी स्थिति आप खुद चेक कर लीजिएगा, तो वो बच्चे छः घंटे उस मोबाइल में क्लास ले रहे हैं तो उनके लिए कितना नुकसानदायक है। मतलब वो पढ़ तो रहे हैं लेकिन कहीं ना कहीं उनको दूसरा नुकसान हो रहा है और इसके परिणाम हमको आज नहीं तो कल देखने को मिलेंगे।
जी।
तो मतलब आपको मैं बताते हुए हर्ष होगा मुझे कि मेरे बच्चों को मैं ऑनलाइन क्लासेस अटेंड ही नहीं करवाई, इसीलिए एक टू हम खुद पढ़ाते हैं बच्चों को। हालांकि मैं इस चीज़ के खिलाफ नहीं हूँ, ऑनलाइन क्लासेस लेनी चाहिए, बच्चों को पढ़ना भी ज़रूरी है, लेकिन कुछ समस्या हमारे हाथ में नहीं है तो कुछ उन चीज़ों का हम लोग घर में सोल्यूशन निकालने की, क्योंकि एडिक्शन फिर बच्चों को क्या है, अब जिन चार साल के दो साल के बच्चों को आप कभी मोबाइल नहीं दिखाना चाहते और उनको आज आपको मोबाइल देना पड़ता है, ले पढ़ने के लिए मोबाइल ले बेटा, तेरा तेरी क्लास शुरू हो गई, मोबाइल ले।
सही है।
आप किसी को भी फ़ोन करोगे ना, जैसे मैं अपनी सहेलियों को फ़ोन करती हूँ, अरे मेरे कानू की क्लास शुरू होने वाली है, मेरी बच्चे की क्लास शुरू होने वाली है।
<laughs>
अब मतलब पेरेंट्स से मोबाइल छीन के और उनकी माताओं के फ़ोन तो सबके बच्चों के पास रिजर्व्ड हो गए।
छिन के पीछे समस्या आ है कि घर में मोबाइल है दो, एक हस्बैंड कन है, एक वाइफ कन है, टाबरा कन मोबाइल दिया कोनी।
हाँ। हाँ।
अब कहीं है कि टाबरा की पढ़ाई भी, भी पर रही है और ये कोरोना काल के माय लोग ये पीसो खर्च कर वो भी कौन चाहे कि नई फोन खरीद लिया टाबरा के लिए, आ लैपटॉप खरीद लिया, आ कौन से की तो भाई बीस काम काटता रही है।
हाँ। हाँ। हम्म। और सबकी स्थिति भी वैसी नहीं होती ना। अब ये क्या है इससे एडिक्शन से, लेकिन आपको बताऊं आगे मतलब बहुत मुश्किल होता है इसको छुड़ाना, एडिक्शन को।
जी।
आ, मतलब आप, मैंने कुछ मूवीज देखी है उनमें एडिक्शन छुड़ाने का मतलब लत जिसे बोलते हैं ना हिंदी में लत, इसका इलाज ये है, एक तो आप सेकंड वही मनोवैज्ञानिक, मैं पूरा इलाज तो यहाँ नहीं बता पाऊंगी, इसका पूरा छः सात महीने हाँ उतना मैं बताती हूँ कि सबसे पहले तो अगर आपको अपना एडिक्शन या लत को छुड़ाना है या किसी पेरेंट को अपने बच्चे की लत को छुड़ाना है, तो सबसे पहले जैसे आपके बच्चे को आप चार घंटे के लिए मोबाइल देते हैं, आज मोबाइल उसका तीन घंटे करें, दो घंटे करें, एक घंटे करें।
अच्छा, एक इलाज कहीं लत को छुड़वा को जब तो मैं घर कर सका तो बता दियो आपको।
ऐसे ही कोई भी खाने पीने की चीज़ें, अगर आप जैसे सिगरेट बीड़ी का, गांव में मैंने देखा तंबाकू गुटखा और एक वो हुक्का, उसका बहुत ज़्यादा एडिक्शन होता है, कुछ लोग छोड़ना भी चाहते हैं। तो मैं इसका एक तरीका बताऊंगी आपको कि अगर आप चार बार उसका उपयोग करते हैं तो तीन बार करें, धीरे धीरे, जब तक आप अपने मन, आपका मन नहीं ठानेगा ना, मन चंगा तो कटौती में गंगा, हाँ, कम करते करते तो आप फिर चार से तीन, दो, एक ऐसे करके जीरो, फिर आप इक्कीस दिन जो आपने हैबिट फॉलो कर ली ना, बाईसवें दिन आपका खुद का मन नहीं होगा और आपको वो चीज़ अच्छी ही नहीं लगेगी।
धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ होए,
ये ये मेरा वादा है।
यानी कि धीरे धीरे आप की आपस की मात्रा को सेवन कर रिया है या कोई मोबाइल को आप उपयोग कर रिया, उपयोग सेवन दोनों शामिल है, मैं धीरे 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 कम करता लो।
हाँ। हाँ। हाँ जी।
और अतो कम करो कि एक बात सुना कि एक राजा जी हा जका अफीम का बहुत शौकीन हा, अमल खाया करता और वहाँ के जत्ता छुड़ाना का प्रयास कर लिया, लेकिन वहाँ के ब्याह भी को नहीं फिर।
हम्म। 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 हम्म।
तो वहाँ के एक लुगाई बहुत चतुराई, और बा लुगाई आई की बा क्यों साहब अफीम तो मैं छुड़ा दी पण कत्तो अमल खाए है।
हम्म।
तो भाई एक ईंट तो उलर दी कि साहब डेली कोई ईंट का वज़न की बराबर अमल खाए बोले आई ईंट बन देते हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बा कहीं करता रोजना भी ईंट को ये भाटा पर रगड़ को देता ना थोड़ी सी वह घिस जाती।
कम कर देते हैं, वही, बिल्कुल बिल्कुल।
इया करता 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 भी ईंट ने बिल्कुल खत्म कर दी अफीम छुटवा दी को।
हम्म।
तो आप अगर चाहवा और आप घर परिवार को सहयोग मिले जी मेरे राजन भी की पत्नी को मिलो तो घर परिवार को सहयोग मिलो तो निश्चित रूप से आप को कोई भी दुर्व्यसन है, कोई भी एडिक्शन, कोई भी आदत है, कोई भी लत है, वह आसानी से अपनी छूट सके।
हम्म।
एक आपने देखा के दौरान आप एक बताया कि डबल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर की एक आदमी दूसरा की पर्सनैलिटी जीवा लग जाए। कई आप टाबरा में अभी देखा कि भाई कोई एक्टर विशेष ने हीरो विशेष ने आपको आदर्श बना ले, फिर वे बियान का बाल राखबा लग जाए, बिया बोल बाकी स्टाइल करे, बिया चाल बाकी, बिया कपड़ा पहनना, तो वो भी कहीं मनोरोग है कि
हाँ। हाँ वैसे हाँ ये भी मनोरोग है कि आप किसी की वही डबल पर्सनैलिटी में आ जाता है कि आप उसको उसकी पर्सनैलिटी को अपने अंदर ढाल लेते हैं और आप उसको कॉपी करना चाहते हैं। आज उसने जैसी जीन्स पहनी वैसी जीन्स लानी है, जैसी शर्ट पहनी वैसी, किसी भी हीरो ने वैसे बाल कटाए एक्स वाई जेड तो मैं भी वैसे ही बाल कटाऊंगा या वैसे मैं वैसे ही तैयार होऊंगा उसने, या फिर गर्ल्स में भी होता है कि वो हीरोइन ऐसे रहती है, उसने ऐसे कपड़े पहने हैं, उसको रेड कलर पसंद है तो चाहे आपको पीला पसंद है आपको रेड हाँ रेड पसंद आने लग जाएगा।
हम्म। एक्सरसाइज उसी की बस हाँ हाँ।
तो ये भी बहुत बड़ा मनोरोग होता है कि आप किसी को कॉपी करते हैं ज़बरदस्ती क्योंकि आपने उसकी कोई पर्टिकुलर मूवी देखी है वो पसंद आने लग गई।
हम्म।
मनोरोग मतलब अभी कुछ सालों से ज़्यादा इसलिए बढ़ने लगे, मैं आपको इसका कारण बताती हूँ।
हाँ अब महत्वपूर्ण बात है सही।
हाँ, कुछ सालों से इसलिए ज़्यादा बढ़ने लगे, एक तो हम अपनी समस्याएं किसी से कह ही नहीं पाते। पहले क्या होता था, एक जॉइंट फैमिली होती थी और वो सारा जो परिवार है मिलजुल के रहता था। तो आज छोटे भाई को या उसकी वाइफ को या मतलब चार हम पांच भाई हैं, फिर हमारे पापा के भी पांच भाई हैं और एक बड़ी बड़ी हवेलियों में रहते थे। तो एक हाँ हाँ, तो अपनी समस्याएं हम एक दूसरे को बता देते थे और उससे क्या सॉल्यूशन मिल जाता था और दो दिन दो दिन में वो समस्या अपने आप ही निकल जाती थी।
बीस पच्चीस आदमियों में कोई ना कोई तो इनको वही है जगह ना आप बता सका।
जैसे मैंने बोला ना, रात के बाद सुबह तो आनी है, तो वो रात तो चली जानी है, तो रात तो जानी ही जानी है, लेकिन हमने शेयर किया तो हमने दिमाग पे स्ट्रेस, और जब हम अपनी समस्या किसी से कह लेते हैं, बोल लेते हैं, तो हमारा हमारे अंदर से जो उफान होता है या अंदर जो टेंशन होती है, जो स्ट्रेस होता है, जो हमारे मन में और दिमाग में होता है, वो बाहर निकल जाता है।
हम्म,
तो आधी समस्या तो वहीं खत्म हो जाती है।
बिल्कुल।
अभी क्या हो गया है, एकल परिवार हो गए हैं। अभी जैसे गांव में भी आप देखोगे किसान भाई रह रहे हैं हमारे, उनके क्या है, बच्चे बाहर नौकरी कर रहे हैं या बाहर पढ़ने चले गए। अब माँ कौन रह गए बेचारे बुजुर्ग माता पिता, वो अब वो एक दूसरे की समस्या वो एक दूसरे को इसलिए नहीं बताते कि ये टेंशन करेगी या ये टेंशन करेगा, उस चक्कर में वो अंदर ही अंदर घुटते हैं। ऐसा ही शहरी जीवन हो गया है, तो अंदर ही अंदर घुटने की वजह से सारे मनोरोग, एडिक्शन भी इसीलिए हुआ है।
कि आप जब अकेलापन महसूस करते हैं ना तो क्या होता है कि आप कोई ना कोई साथी ढूंढते हैं और वो साथी कौन होता है?
बिल्कुल।
वो आपका एडिक्शन होता है, चाहे वो मोबाइल हो, पान सुपारी गुटखा हो, दारू हो, ये आपके साथी के रूप में आप काम में लेते हैं।
बिल्कुल।
जब भी आप चिंतित होते हैं ना तो आप अपने मोबाइल का, और आप खुश होंगे तो फिर आप क्या करेंगे, किचन में खाना बनाया, घर की व्यवस्था देखी, गाँव में लोगों ने जाके अपने खेत देखे, चिंतित होते हैं तो वो एक एकलपन ढूंढ के और कोई साथी ढूंढते हैं और ये न्यूड साथी मिल जाते हैं उनको, जो कि जो एडिक्शंस होते हैं, गुटखा, सुपारी, पान, दारू, तो फिर उनका साथ पाके वो अच्छा महसूस करते हैं और फिर ये मनोरोग और भी मनोरोग विकृत होते जाते हैं।
जी जी जी।
जैसे कि
जी हाँ, आप एक बात बहुत बड़ी बात बताई आप कि एक संयुक्त परिवार है ना, बी परिवार में रह बड़ा सदस्य के कोई मनोरोग को नहीं हुए, बी का मैं आदमी खुश रहे और जका का आदमी के जेहन में, मन में, आत्मा में, स्वभाव में खुशी है, भी आदमी के मनोरोग नेड़ो ही को नहीं आवे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आप बताए कि अगर आप कोई खुश नहीं है, आपने कोई चिंता है तो आप अभी नशा ने अपनो साथी बनावा, चाहे अपनी आदत है मोबाइल फोन चलानू है, सोशल मीडिया चलानू है, हुक्का पीना है, ये चीज़ों से आप दूर रहना, तो इसलिए एक तो खुश रहने को प्रयास करा।
हम्म।
तो सुन बढ़िया तो बात आई बताओ कि सौ रोगों की एक ही उपाय है खुश रहबो। तो खुश रहबा को थाने कौन सो तरीको, आप तो मनोवैज्ञानिक हो, आप तो खूब शोध करे हो, तो आप बताओ खुश रहबा के लिए की इनकी लाइफ स्टाइल होनी चाहिए आदमी की राजी रहे।
आप, मैं आपको पहला पॉइंट बताती हूँ, आपको खुशी किस चीज़ में। आजकल क्या हो रहा है जो समाज में मैं देख रही हूँ, चाहे गांव हो या शहर हो, लोग क्या करते हैं कि दूसरे को नीचा दिखा के या कमज़ोर होता है तो खुश होते हैं।
हम्म।
अब उस वो खुशी कितनी होती है, एक पल की।
हम्म।
अगर हम अपने आस पड़ोस, अपने साथ में काम करने वाले, अपने भाई बहन, आजकल के भाई भाई को देख के खुश नहीं है, बहन बहन को देख के खुश नहीं है, अगर हम अपने चारों तरफ जितने मौजूद लोग हैं उनको साथ में हाथ, कहते हैं ना आ साथी हाथ बढ़ाता चल, तो आज मैं आपकी उन्नति में खुश होंगी ना तो कल को आप मेरी उन्नति में मेरी मदद करोगे और हम सब आगे बढ़ते चले जाएंगे, तो सारी चिंताएं वैसे ही निकल जाएंगी।
हम्म।
पहला पॉइंट मैं बोलूँगी कि एक तो दैनिक जो जीवन है वो एक सिस्टमेटिक जीवन जिए, दूसरा एक दूसरे को साथ लेके चले, अपने चारों तरफ जितने लोग हैं, चाहे वो आपके साथ में आपके खेत में काम करने वाला आदमी हो या आपके साथ काम करने वाला कर्मचारी हो या आपका भाई बहन हो या आपके पड़ोसी हो, तो वो आप जब आप आत्मा से एक दूसरे की से कनेक्ट हो जाएंगे ना तो आपको अपने आप खुशी मिलेगी। और आप एक बार करके देखो कि आपका पड़ोसी या आपका भाई बहन या आपका कोई भी ऑफिस का कर्मचारी अगर चिंता में है और आपने उसकी मदद की और उसने जब उसकी मदद से जो दुआएं और वो आशीर्वाद मिलता है ना, तो वो आपको इंटरनल जो खुशी देती है ना, तो कभी मनोरोग नहीं हो सकता। और अगर आप किसी को ये कहते हैं ना, किसी को तकलीफ देके खुश होते हैं, तो वो एक पल की खुशी होती है, अंदर ही अंदर आपके दिमाग में टेंशन रहती है कि क्या कहते हैं जो ना कि मैंने यार गलत तो नहीं किया, सही तो नहीं किया, वो आपको विचार में डाल देता है।
जी साहिल जी, ई की आप बात बताई, वैसे के पाश्चात्य विद्वान किया बोला, लेकिन अब बात मूल रूप से अपने भारतीय संस्कृति की जीवात्मा है।
हम्म।
अपनी भारतीय संस्कृति को मूल आधार है कि सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मां कश्चित् दुख भाग भवेत्।
सर्वे भद्राणि पंच।
और आप बताइए एक बहुत अच्छी बात, आपने सो दुनिया ने सोचो, जिससे आप अपने साथ कठोपनिषद के एक श्लोक है कि आप परदारेसु मातृवत परदारेसु परद्रव्येषु लोष्टवत है आत्मवत सर्वभूतेषु ये पश्यति स पंडित है।
बिल्कुल। हम्म।
जो सबको अपने समान समझता है वो ही सही मायना में विद्वान है। तो आप अपनी सी भावना दूसरा लोगों की भी सोचा, माना सहयोग करवा की सोचा, तो हमेशा निश्चित रूप से अपने जीवन का मायने खुशी रहती। एक चलता चलता एक बात और करसिया कि गृहिणी जो सासू ननद का दबाव में नई नई बींदनी है, भी कहीं कहीं मनोरोग कई समस्या में की मनो समस्या में
उनके मनोरोग ये होता है कि सबसे पहली प्रॉब्लम तो ये होती है कि वो लोग क्या होता है कि दूसरे घर से आते हैं। आज एक एक परिवार में पले हुए दो भाई बहन या दो बहन बहन एक जैसे नहीं हो सकते, तो एकदम अलग परिवार से आई हुई जो 20 साल या 15 साल या 25 साल कहीं और बाहर रही हैं, वो महिलाएं जो हैं वो आके कैसे सेटल होंगी।
हम्म।
तो दोनों की तरफ से गिव एंड टेक वाला रिलेशन होता है, एक हाथ दे एक हाथ ले।
जी। अच्छा अच्छा, मतलब कि यह है कि आपको खुलर विचार आप दूसरा को व्यक्त करें ताकि एक दूसरे का स्वभाव ने जान सकें, और एक दूसरे का स्वभाव ने जान ले एक दूसरे का आचरण ने जान ले तो धीरे धीरे बांका विचार में सामने कुछ एल उड़सी कुछ बैल उड़सी और निकार आराम से सुचारू रूप से।
तो हाँ हाँ हाँ, और प्रेम भाव बना रहेगा।
जी जी साहिल जी, आप Choupal स्टूडियो में पधारे, इन वास्ते आपने घना घना रंग घना घना धन्यवाद। और अब समय की भी मर्यादा है तो भाई बना आशा करा आज कार्यक्रम आपने दाया ही उसी फिर मिलसे एक नया विषय के साथ। जब तानी चाह आपसे इजाजत, राम राम सा।